दोस्तों अब तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर कर ले और बेल आइकन पे क्लिक करना बिल्कुल नहीं भूले ताकि मेरा प्रतेक वीडियो का नोडिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलता है नमस्कार दोस्तों कैसे हैं आप सब इंडियन गाडेनिंग चैनल में आपका फिर से स्वागत है दोस्तों आज की वीडियो में हम आपको सिखाने वाले हैं कि अंगूर को कटिंग से कैसे उगाएं दोस्तों जैसे कि आप देख पा रहे हैं ये कोई बेहतर खेती का वीडियो स हो सके क्योंकि इसके जो फल हैं वो फलते समय काफी ज्यादा अट्रेक्टिव भी होते हैं काफी अच्छे लगते हैं तो इस तरह से आप चाहें तो आपके पास जदी घड़ के बाहर कोई स्पेस है वैसा जहां पर आप इसे हैं करके रख सकते हैं जैसे कि हम बहुत सारे बेल सौकिय तोर फे घर पे लगाया हुआ है और इसमें कितनी अच्छी फ्रोटिंग हो रही है तो दोस्तों अभी इस वीडियो में बस आपको दिखाएंगे कि इसे हम इसके बेल को कैसे ग्रो करते हैं इसके कटिंग कैसे लगाते हैं तो दोस्तों मैंने उस पौध्य का एक बे कम से कम दो यह तीन गांठ आप अंदर से ले ले ताकि आप एक गांठ को तो आप sł minder को दो को उपर आपने दे तो हो सकता है कि मिठी के नीचे से भी आपके उसमें नय जो इस प्रॉट से हैं वह निकल आएंगे और मिठी के उपर वाले भी निकलेंगे तो आपका पोधा काफी घना होगा और निश्ची तोर पर लगेगा तो दोस्तों जैसे के आपने देखा कि मैंने बेल का कटिंग ले लिया है और मैं उसे एक छोटे से पोर्ट में ग्रो करने वाला हूं और ग्रो करने के लिए दोस्तों मैं और नदी की रेत और गाडेन स्वाइल और वर्मी कंपोस्ट यह चारो चीज आपको बराबर बराबर भागों में लेना है यानि कि 25 परसेंट हिस्सा चारो चीजों का होना चाहिए इस तरह से आपको अपनी स्वाइल मीडिया त्यार करनी है और इसमें कोई खास और करता सा डिबी मिल जाता है दोस्तों अंगूर की कटिंग लगाते समय एक बात आपको खास तोर पर ध्यान में रखना है क्योंकि कटिंग करते वक्त उसके जो ब्रांचे से आपको पता नहीं चलेगा कि कौन सा उपर का भाग है और कौन सा नीचे का भाग है तो आप हमेशा जब भी कटिंग करते हैं तो हमेशा यह ध्यान रखें कि नीचे वाला भाग ही नीचे मिटी में दबाना है और उपर वाला भाग को उपर रखना है नहीं तो जदी आप उसे उल्टा लगा देंगे तो उसमें कभी जर्मिनेशन नहीं होगा कभी उसमें नए स्प्राउट् तो इस परकार आप रूटिंग हार्मोन का मदद लेते हुए भी आप इसकी कटिंग लगा सकते हैं या आपके पास रूटिंग हार्मोन नहीं है तो इसके भीने भी आप अच्छे वेधर में लगाते हैं तो आपके जो बेल हैं वो ग्रोफ कर जाएंगी तो दोस्तों इसे लगाना उतना ही ज्यादा असान है और मैंने इसकी एक दो कटिंग भी लगाई है और जिसका मैं रिजल्ट भी आपको दिखलाता हूं कि एक सप्ताह के बाद उसमें नए स्प्राउट्स निकला है नई पतियां निकलाई है और वो कैसी ग्रोथ पे है वो आपको दिखाता हू तो कटिंग लगाने के ठीक 10 दिन के बाद का ये रिजल्ट है जो आप देख पा रहे हैं कि इसमें 3-4 पतियां आ गई है और ये अच्छी तरह से ग्रोग कर रही है तो यहाँ पे हम ध्यान रखेंगे कि कम से कम इसे एक महीने तक इसे हिलाएंगे नहीं इसे उसी पोर्ट म में लगाते हैं तो आपको काफी बराकार का गमला लेना होगा और हमेशा प्रूनिंग करते रहना होगा वरना ये उसमें ग्रोथ नहीं कर पाएंगी इनकी पतियां छोटी-छोटी हो जाएंगी और साइक फल भी नहीं लगे क्यूंकि इसका जो बेल है वो काफी विसालकाय होता है बहुत लंबा बढ़ता है और इसके लिए आपको जमीन में ही लगाना ज्यादा उचित होगा और जमीन की बात कर ले तो आप रेतिली मिटी वाली जमीन पर लगाएंगे तो इसका रिजल्ट आपको काफी अच्छा मिलेगा जदी हम टेंप्रेचर पे इसकी बात कर दीजिएगा मिलते हैं को और नए वीडियो का सांथ तब तक के लिए नमस्ता है